70-75 सीटों पे बहुत ही सिस्टेमाटिक ढंग से घपला किया गया और हराया गया लोगों को वरना शायद आज इस मुल्क के बहतर हालात होते हमारे चीफ जस्टिस प्रधान सेवक के साथ मिलके घर में घंटिया बजा रहे हूं तो यूडिशरी से भी उसके बाद क्या उम्मीद की जा सकती है बहुत मुश्किल है बताना एक आम इंसान को जो आज तक इस प्रोसेस में इंवॉल्ड नहीं हुआ है डिमोक्रिसी को बचाने की उसके लिए जरूरी है कि वो बोलना शुरू करें कि अगर आप हिम्मत करें हराया जा सकता है सर जुकाया भी जा सकता है ऐसे लोगों का जो इनको अपनी एगो के अलावा कुछ नहीं दिखाए दे क्योंकि नफरतें तो हमें घरों से ही मिटाने की शुरुआत करनी पड़ेगी ये एक दिन दो दिन चार दिन दस साल में नहीं जाने वाली ये हार भी जाएं तब भी ये लड़ाई बहुत लंबी है हिंदुस्तान में अगर कोई ऐसा शक्स था जो कमुनलिज्म के खिलाफ इन ताकतों के खिलाफ बाकी सब को एक जुट कर सकता था एक प्लाटफॉर्म पे ला सकता था तो वो सीता ही था उसका जाना हम सब को बहुत भारी पड़ेगा और लगतार कमी महसूस होती रहेगी एक ऐसी कमी जो शायद भरी नहीं जा सकती आज के हिंदुस्तान में दानिश भाई ने कहा कि हम हरा के रहेंगे ये हिंदुस्तान की खास्तोर से दिल्ली की सिविल सुसाइटी ने ये जिम्मेदारी मुझे बहुत सालों से दे रखी है कि कितने भी बुरे हालात हूँ उसमें कहीं न कहीं उम्मीद की किरन को जगाए रखना और कुछ न कुछ खुराफात ऐसी सोचते रहना जिसमें लोग लगे रहें और हम इस उम्मीद के साथ लड़ते रहें कि अलग अलग creative campaigns के जरिये से कि हम इस मुल्क में जो constitution है जो democracy है जो भाई चारा है उसको बचाए रखे हैं जब election का result आने वाला था तो बहुत जादा यूफोरिया था और उमीदें भी थी हम सभी को तीस्ता ने जिकर किया लेकिन क्योंके time नहीं था सारी बात नहीं कही लेकिन ये बिलकुल साफ है कि 70-75 सीटों पे बहुत ही systematic ढंग से घपला किया गया और हराया गया लो इस मुल्क के बेटर हालात होते हैं इस मुल्क में ना सिर्फ ये के minorities ने दलिट्स ने आदिवासियों ने बलके एक बड़ा section जो activist का है उसने बेहद मेहनत की थी ताके हम फासिवादी ताकतों को इस बार हरा सके हैं लेकिन जो result आए उसके बाद भी पहले हफ़ते तक civil society में खास्तों से women feminist circles में बहुत यूफोरिया था और मुझे लगता है कि वो result आते ही ऐसा महसूस हो गया था कि जमीन पे कुछ भी नहीं बखलेगा और जमीन पे ना ये कि कुछ बदला पार्लिमेंट में जरूर बदला है ये बात सही है कि पार्लिमेंट में जो भाशन होते हैं जो हम सुनते हैं उससे उम्मीद मिलती है लड़ाई भी opposition ज़्यादा जोर से कर रखा है कर रहा है लेकिन जमीन के ऊपर हाला बद से बत्तर हो गया उनके लिए बहुत important था ये कहीं के with vengeance अभी attacks हो रहे है minorities पे खास तोर से मुसल्मानों और Christians पे मुसल्मानों पे इसलिए के काफी organized तरीके से उन्होंने कोशिश की थी सरकार को हराने की बहराल जब हमारे Chief Justice प्रधान सेवक के साथ मिलके घर में घंटिया बजा रहे हूँ तो यूडिशरी से भी उसके बाद क्या उम्मीद की जा सकती है बहुत मुश्किल है बताना बीच-बीच में कुछ-कुछ ऐसे judgments दे देते हैं कि आपको लगे वाव ही Supreme Court है लेकिन जो crucial वक्त होता है उस वक्त या तो वो सुनवाई ही नहीं होती उन cases की या होती है तो उसको इधर-उधर करके निकल जाते हैं पत्विगरी से इसी तरह पूरा जो पुलिस का महक्मा है जो बिरोक्रेसी है जो ना सिर्फ ये के they have totally given in बलके पूरा institutionalized तरीके से एक fascist सरकार के जो wings होते हैं वो अब बन गए हैं ऐसे हालात में किस तरह उमीद को गायम रखा जाए किस तरह लड़ा जाए किस तरह ये सोचा जाए कि हम इन ताकतों को हरा देंगे ये बात जरूर है कि इस सरकार इस election के बाद जिस तरह का डर का माहौल था उसमें कुछ कमी आई है election से पहले तो काफी कमी थी क्यूंकि आम लोग बोलने लगे थे कोशिश ये है कि फिर से उसी तरह से जबानों को बंद कर दिया जाए तो मेरे सुचाव यही है कि एक तो यह कि हाला कितने भी बुरे हो निडर होके बोलते रहना लगातार और सिर्फ वो लोग नहीं कि जो जर्निलिस्ट है या लॉयर्स है या एक्टिविस्ट है एक आम इंसान को जो आज तक इस प्रॉसेस में इंवॉल्ड नहीं हुआ है डिमॉक्रिसी को बचाने की उसके लिए जरूरी है कि वो बोलना शुरू करे बोलने वाली आवाजें इन फासिवादी ताकतों के खिलाफ मुल्क में बढ़नी चाहें जितना आपको याद होगा बीस जन्वरी पूरे देश में भगवा जंडे लगे हुए थे जिस तरह से हमें लगता है हम इंटिमिडेटिट फील करते हैं उसी तरह हमारी बुलन्द आवाजों से भी उनको डर लगता है ये याद रखिये वो भी उतना ही घबराते हैं जब हमारी आवाजें बुलन्द होती हैं इसलिए भी बुलन्द आवाज करना बहुत जरूरी है ताके ये मैसेज हर वक्त जाता रहे कि हालात कितने भी खराब हों हम डरने वाले नहीं हैं ये मैं किस्सा काई लोगों को सुनाती हूँ एक फिल्म मैंने देखी थी हिटलर के वक्त के जर्मनी की उसमें एक बेंच है जिसके उपर लिखा है not for Jews, Jews not allowed और उसमें एक क्रॉस लगा हुआ है उन हालात में भी किसी मे तो हिम्मत थी जो जाके उस बेंच के उपर क्रॉस लगा दिया था जब लाखों करोडों जी उसको गैस चेंबर्स में मारा जा रहा था हमारे या भी वैसे हालात नहीं है और मुझे लगता है कि किसानों ने हमारे पूरे देश को ये दिखा दिया है कि अगर आप हिम्मत कर हैं तो हराया जा सकता है सर जुकाया भी जा सकता है ऐसे लोगों का जो इनको अपनी एगो के अलावा कुछ नहीं दिखाए देता है दूसरा ये के लगातार जो कुछ संस्थाएं काम कर रही हैं जैसा अभी जिकर हुआ कि लगातार नोटिस भेजना एक वाच रखना कि कहा पर क्या हो रहा है उसके खिलाव केसिस करना वो सिर्फ एक संस्था वैट के बॉंबे में या दो दिल्डी में या दो गुजरात में उनके करने से ये नहीं होगा ये सब को करना ज़रूरी है ये जितने भी लोग हैं जो भी कर सकते हैं जब भी ऐसा हमारे सामने आता है तो एक जाके पुलिस में F.I.R करने की कोशिश कीज़े, हर बार नहीं होगी, लेकिन कोशिश तो कीज़े, कहीं भी हेट स्पीच होती है, कहीं भी इस तरह की बयान बाजी होती है, उसके खिलाफ एक आवाज उठाना ज़रूरी है। और तीसरा मुझे लगता है कि बहुत सारी ऐसी छोटी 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 चीजें, जो हम एक समाज के स्तर पे कर सकते हैं, जिस तरह से हम जेंडर एक्वैलिटी एक दिन में नहीं ला सकते, एक बड़े अर्से से लड़ाई चल रही है, धीरे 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 परिवर्तन आता ह उसी तरह से हम इन ताकतों को भी एक दिन में नहीं हरा सकते, इन नफरतों को भी नहीं हरा सकते, उसके लिए जैसा माइकल ने कहा था कि एक दूसरे से मिलना जुलना शुरू कीजे, हमने पिछले पंधरा अगस्त को एक बहुत छोटा सा केमपेश शुरू किया था, जो हर वक्त जारी रह सकता है, जिसका नाम था मेरे घर आके तो देखो, और उसमें अभी तक एक लाग से जादा लोग एक दूसरे के घर जा चुके हैं, एक लाग कुछ भी नहीं होता इतने बड़े मुल्क के लिए, लेकिन चीजें बहुत धीरे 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 बदलती हैं, मुझे लगता है कि ये एक बहुत एहम कदम होगा, अगर जो दलित नहीं हैं वो दलितों के घर जाएं, जो बाकी किसी भी कमुनिटी के हैं, वो मुसल्मानों के क्रिस्टिन्स के घर जाएं, जो लोगों का दूसरा सेक्शोल और औरियंटेशन है, लगी टी क्यू आई कमु मिटाने की शुरुआत करनी पड़ेगी, ये एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस साल में नहीं जाने वाली, ये हार भी जाएं, तब भी ये लड़ाई बहुत लंबी है, हारने के बाद भी जिस तरह से इंफिल्ट्रेशन है सारे दिमॉक्रिटिक इंस्टिटूशन में मैं ख अफरी बात में ये कहूंगी कि बहुत सारे लोग और खास्तोर से मैं मुस्लिम कमुनिटी के बारे ने ये कहना चाहूंगी, मैं चालिस साल से एक अक्टिविस्ट हूँ और मैंने सिर्फ एक बीच का हम अर्सा छोड़ दें जब FCR था, सिर्फ डोनेशन पे पहले सहर नाम क कि एक organization फिर सहमत अब अनहर पिछले 20 साल से, बिर्यानी के लिए पैसा नहीं चाहिए मुझे, कोर्मे के लिए भी नहीं चाहिए, मैं किसी नेता को बुला के आपके साथ फोटो भी नहीं खिचवाओंगी, क्योंकि फोटो खिचवाओंगी और बिर्यानी साथ में हो तो शा भी जितने लोग इस मुल्क में आज डिमोक्रिसी की लड़ाई लड़ते हैं, अगर कुछ भी नहीं कर सकते, तो कम से कम उनके हाथ आप अपने donation दे के मजबूत कर सकते हैं नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं, नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें